Hello friends, welcome to your favourite YouTube channel the ias hub. आज की जो वीडियो है वो हमारी रहने वाली है टॉपिक पर। टॉपिक का नाम रहेगा OPEC plus plans major oil production cut despite US pressure. So first of all हम जान लेते हैं कि ओपेक क्या है, OPEC Plus क्या है, और उससे भी पहले हम ये जानते हैं कि हर कंट्री की इकोनॉमी जो है वो आज की डेट में कहीं ना कहीं फॉसिल फ्यूल पर डिपेंडेंट है। हर कंट्री जो है वो फॉसिल फ्यूल यूज करती है, कंज्यूम करती है। जितने भी हमारे इंडस्ट्रियल सेटअप हैं, चाहे फर्टिलाइजर बनते हो, चाहे हमारे ऑटोमोबाइल सेक्टर हो, हर जगह फॉसिल फ्यूल की रिक्वायरमेंट है। जैसे जैसे जिस कंट्री की GDP, GDP per capita income सब कुछ इंक्रीज करता जा रहा है, उतना ही किसी कंट्री के अंदर ऑयल की डिमांड जो है वो बढ़ती जा रही है। ऐसे में, ऐसे में अगर ओपेक प्लान कर रहा है ऑयल प्रोडक्शन को कट करने का, तो उसका पूरे वर्ल्ड की इकोनॉमी के ऊपर एंड खास तौर के ऊपर इंडिया की इकोनॉमी के ऊपर क्या इंप्लीकेशन होने वाला है, क्या इसका असर पड़ने वाला है और इंडियन इकोनॉमी इससे कैसे बाहर आ सकती है। इस वीडियो के अंदर हम इन सारी बातों के ऊपर बात करेंगे, इन सभी मुद्दों को हम अच्छे से डिस्कस करेंगे। पर सबसे पहले हम ये जान लेते हैं कि ये ओपेक है क्या, OPEC Plus क्या है, कौन-कौन सी कंट्रीज इसकी मेंबर हैं, आखिरकार ये क्यों इतना मैटर करते हैं और हम ऑयल की डिपेंडेंसी के लिए ओपेक पर क्यों ही डिपेंडेंट है और ओपेक के अलावा और कौन-कौन सी कंट्रीज हैं जो इंडिया को ऑयल सप्लाई कर सकती हैं। सो फर्स्ट ऑफ ऑल अभी जो हमने न्यूज पढ़ी या ये क्यों न्यूज में आया, the recent announcement of the organisation of the petroleum exporting countries. So OPEC की फुल फॉर्म रहेगी organisation of the petroleum exporting countries. They have decided to cut the oil production. And India, India जो कि आज की डेट में 2024 में 4.8 मिलियन बैरल्स, 4.8 मिलियन बैरल्स पर डे की ऑयल कंजम्पशन जो इंडिया के अंदर है, जो फ्यूचर के अंदर बढ़कर लगभग 6.6 मिलियन बैरल्स पर डे होने वाली है। इंडिया के लिए ये इसके ऊपर क्या इंप्लीकेशन होने वाली है, आइए बात करते हैं। सबसे पहले कौन-कौन सी कंट्रीज ओपेक की मेंबर हैं? Iran, Kuwait, Qatar, UAE, Saudi Arabia, Iraq, Libya, Algeria, Venezuela, Ecuador, Nigeria, Equatorial Guinea, Gabon, Angola. ये 13 कंट्रीज जो थी वो पहले ओपेक की मेंबर हुआ करती थी। इनमें से कतर ने 2019 के अंदर ओपेक को छोड़ दिया एंड अंगोला ने 2024 के अंदर कत-, ओपेक की मेंबरशिप से रिजाइन कर दिया। अब ये दो कंट्रीज जो है वो ओपेक की पार्ट नहीं है, ओपेक की मेंबर नहीं है। बाकी सभी कंट्रीज अभी भी ओपेक से जुड़ी हुई हैं। तो ओपेक को बनाया गया था 1960 के अंदर, बगदाद कॉन्फ्रेंस के बाद ओपेक को बनाया गया था। बगदाद कॉन्फ्रेंस में ये डिसीजन लिया था, कुछ 4-5 कंट्रीज उसके अंदर बैठी थी कि हम ऑयल की प्राइस को रेगुलेट करने के लिए, मार्केट को रेगुलेट करने के लिए, स्पेशल पॉलिसीज डिसाइड करने के लिए एक ऑर्गेनाइजेशन बनाएंगे जिनमें वो कंट्रीज शामिल होंगी जो ऑयल एक्सपोर्ट करती हैं, जो दुनिया की मेजर एक्सपोर्टिंग कंट्रीज हैं। क्योंकि अगर दुनिया में ऑयल बेचने वाली कंट्रीज, हर कंट्री अपने अपने अनुसार अपनी पॉलिसी बनाए, अपने अनुसार अपनी प्रोडक्शन करे, अपना रेट डिसाइड करे, तो ऐसे में ऑयल के प्राइस स्टेबलाइज इंटरनेशनल मार्केट में नहीं हो पाएंगे। एंड ऑयल की प्रोडक्शन कि कितनी प्रोडक्शन रिक्वायरमेंट है और कितनी प्रोडक्शन हो रही है, सप्लाई और डिमांड का जो गैप है वो भी मेंटेन नहीं हो पाएगा। सप्लाई डिमांड के गैप को मेंटेन करने के लिए ऑयल के प्राइसेस को सस्टेनेबल रखने के लिए, कंट्रोल में रखने के लिए एंड सप्लाई को अपने अकॉर्डिंग, अपनी कंट्रीज के नीड के अकॉर्डिंग, पूरे वर्ल्ड की इकोनॉमी की नीड के अकॉर्डिंग फ्लक्चुएट किया जा सके, इसके लिए ऑर्गेनाइजेशन फॉर पेट्रोलियम कंट्रीज बनाई गई थी। ये सभी कंट्रीज अभी कुछ समय तक इसकी मेंबर थी, जिसमें से कतर ने एंड अंगोला ने इस ओपेक को लीव कर दिया अपने डोमेस्टिक इश्यूज के चलते, हम उन पर बात नहीं करेंगे। फिलहाल ओपेक जो है वो दुनिया का 30% वर्ल्ड का क्रूड ऑयल जो है वो प्रोड्यूस करता है, जिसमें सऊदी अरेबिया जो है वो सबसे बड़ा प्रोड्यूसर है, लगभग ten, ten million barrels per day crude oil production सिर्फ सऊदी अरेबिया से ही आता है। इसके साथ साथ अगर हम बात करें तो ओपेक के पास दुनिया की 49% of the global crude oil export का ठेका है and 80% of the world's proven oil reserve भी ओपेक कंट्रीज के पास ही मौजूद है। तो ये तो हुआ ओपेक के बारे में कि 1960 के अंदर बना था, ये कंट्रीज उसकी मेंबर हैं, 30% पूरे वर्ल्ड का क्रूड ऑयल ये प्रोड्यूस करते हैं, 80% of world's proven oil reserve इनके पास है और पूरी दुनिया में जितना भी क्रूड ऑयल एक्सपोर्ट होता है उनमें इनका शेयर जो है वो लगभग 49% है। बट अभी बात हो रही है OPEC Plus की। ये OPEC Plus क्या है? तो जी OPEC Plus जो था वो 2016 के अंदर बनाया गया था। 2016 में यूएस के अंदर शेल ऑयल की प्रोडक्शन जो है वो बढ़ गई। अब US is also one of the major consumer of the crude oil. US की इकोनॉमी भी क्रूड ऑयल पर डिपेंडेंट है, यूएस भी क्रूड ऑयल को इंपोर्ट करता है, बट 2016 से लगातार यूएस के अंदर shale oil and shale gas की प्रोडक्शन जो है वो इंक्रीज हो रही है, जिसके चलते यूएस वर्ल्ड मार्केट में से क्रूड ऑयल का इंपोर्ट जो है वो कम कर रहा है और उसके अलावा शेल ऑयल को भी एक्सपोर्ट कर रहा है, जिसके चलते ओपेक कंट्रीज की मार्केट के शेयर के अंदर गिरावट आ रही थी। अब ओपेक कंट्रीज ने अपनी मार्केट शेयर को कंटिन्यू रखने के लिए, ऑयल के प्राइसेस को स्टेबलाइज रखने के लिए एंड अपनी इकोनॉमी को सस्टेन करने के लिए, ताकि ऑयल के प्राइसेस अगर बहुत कम हो जाएंगे, ये कंट्रीज तो इकोनॉमी, इनकी इकोनॉमी जो है वो वर्ल्ड क्रूड ऑयल के एक्सपोर्ट पर डिपेंडेंट है। तो इन ओपेक कंट्रीज ने कुछ और कंट्रीज को अपने साथ जोड़ा जो नॉन ओपेक कंट्रीज हैं बट वो भी ऑयल एक्सपोर्ट करती हैं, ताकि उन कंट्रीज को अपने साथ लेकर ऑयल की प्रोडक्शन को रेगुलेट किया जा सके। यूएस के एक्सेसिव शेल ऑयल प्रोडक्शन के चलते जो ऑयल की कीमत में कमी आई है उस कमी को ऊपर किया जा सके, उस गिरावट को ऊपर किया जा सके, ताकि इन ओपेक कंट्रीज की इकोनॉमी भी सस्टेन हो सके। तो 2016 के अंदर यूएस की शेल ऑयल प्रोडक्शन के चलते 10 additional oil producing nation, 10 additional non OPEC oil producing nations को ओपेक के अंदर इंक्लूड किया गया एंड उससे बनी एक और ऑर्गेनाइजेशन जिसका नाम था OPEC Plus. 10 वो कंट्रीज कौन कौन सी हैं? Azerbaijan, Bahrain, Brunei, Kazakhstan, Malaysia, Mexico, Oman, Russia, South Sudan and Sudan जो है वो अब OPEC Plus के मेंबर हैं। ध्यान से देखिएगा, रशिया भी OPEC Plus का मेंबर है, आगे इसके ऊपर फिर बात करेंगे। एंड OPEC Plus कंट्रीज जो है वो दुनिया का आज की डेट में 40% वर्ल्ड क्रूड ऑयल प्रोड्यूस कर रही हैं और उसको वर्ल्ड मार्केट में सप्लाई कर रही हैं। तो ऐसे में आगे क्या इंप्लीकेशंस होंगी? टोटल ऑयल प्रोडक्शन अगर हम देखें OPEC Plus कंट्रीज में सऊदी अरेबिया अभी भी सबसे आगे है, दूसरे नंबर पर रहेगा रशिया, और बाकी हर कंट्री का जो शेयर है वो ऑयल प्रोडक्शन के अंदर OPEC Plus कंट्रीज के अंदर इस इमेज के अंदर आपको दिखाया हुआ है। सबसे मेजर प्लेयर रहेगा सऊदी अरेबिया, दूसरे नंबर पर रहेगा रशिया। इसके अलावा UAE, Kuwait, Iraq, these all countries are very major oil supplier in the world market. Next अगर हम आगे बात करें, why is OPEC plus planning to cut oil production? What is the reason behind it? The reason behind it is fairly simple. First, the reason behind it fairly simple. What OPEC Plus is planning, it wants to stabilize, it wants to stabilize the market because, because of the excessive oil production. Oil prices are regularly coming up, coming down. लगातार ऑयल की प्राइसेस के अंदर, क्रूड ऑयल की प्राइसेस के अंदर गिरावट आ रही है। OPEC Plus अब सप्लाई को कम करेगा। अगर सप्लाई को कम करेगा, डिमांड तो बढ़ती ही जा रही है। डिमांड के बढ़ते रहने से सप्लाई अगर कम होगी तो ऑयल के प्राइसेस लगातार फ्यूचर जो मार्केट है उसके अंदर ऊपर उठेंगे, जिससे ये ऑयल प्रोड्यूसिंग कंपनीज जो है, जो ऑयल प्रोड्यूसिंग कंट्रीज जो है, इनकी इकोनॉमी सस्टेन हो सकेगी। इसके अलावा नॉन ओपेक कंट्रीज से जो ऑयल की सप्लाई बढ़ती जा रही है, उसके प्राइसेस, उसके चलते जो प्राइसेस के अंदर गिरावट आ रही है उसके ऊपर भी रोक लगाई जा सकेगी, जैसे कि USA, Brazil, Guyana, Canada, these four countries are non-OPEC and non-OPEC plus countries, but they are continuously, they are exporting oil at a very cheap price, जिसके चलते ओपेक कंट्रीज के इकोनॉमी के ऊपर काफी ज्यादा स्ट्रेन आ रहा है। अब अगर OPEC Plus कंट्रीज ऑयल की सप्लाई को रेगुलेट करेंगी, कम करेंगी, उसमें डाउनफॉल आएगा, तो उससे क्या होगा? उससे मार्केट में क्रूड ऑयल के प्राइसेस जो है वो इंक्रीज होंगे और ये अपनी कंट्रीज की इकोनॉमी को सस्टेन कर पाएंगे। इसके अलावा रिस्पॉन्स टू जियोपॉलिटिकल टेंशन, ये भी एक कारण है। पहला हमने डिस्कस किया टू स्टेबलाइज मार्केट, सेकंड हमने डिस्कस किया in response to non OPEC countries which are producing oil, and तीसरा as a response to the geopolitical tension. अब यूक्रेन और रशिया के बीच का कंफ्लिक्ट, मिडिल ईस्ट के अंदर हमास और गाजा का कंफ्लिक्ट और यूक्रेन एंड, uh, इजराइल एंड पैलेस्टीन का जो कंफ्लिक्ट चल रहा है, इन सब कंफ्लिक्ट्स के चलते जो वर्ल्ड शिपिंग लाइंस जो डिस्टर्ब हो रही हैं उसके अगेंस्ट एक oil production cut किया जाएगा, जिसके चलते मार्केट को रेगुलेट किया जा सके। एंड एक लॉन्ग टर्म स्ट्रेटेजी भी एस्टेब्लिश की जाएगी, जिसके चलते फ्यूचर में कोई भी जियोपॉलिटिकल टेंशन अगर होता है या नॉन OPEC Plus कंट्रीज की ऑयल सप्लाई मार्केट में बढ़ती है तो उसके रिगार्डिंग भी एक लॉन्ग टर्म स्ट्रेटेजी क्रिएट की जा सके। OPEC plus countries are making sure that they are the boss, they are the boss of world crude oil exports, and future में क्रूड ऑयल एक्सपोर्ट्स में अगर कभी भी रेट ऊपर या नीचे होगा तो इसका डायरेक्ट असर जो है वो OPEC Plus कंट्रीज के ऊपर पड़ेगा एंड वो इस चीज को बिल्कुल बर्दाश्त नहीं करेंगी। They are making sure about it. इसके अलावा अगर हम डिस्कस करें इंडिया के लिए क्या इंप्लीकेशन रहने वाली है, हम जानते हैं कि India is a major crude oil consumer and importer. India की इकोनॉमी में 75 टू 80% जो क्रूड ऑयल इस्तेमाल होता है वो इंपोर्ट किया जाता है।
हम दुनिया में, हम इंडिया में क्रूड ऑयल इतना प्रोड्यूस नहीं कर पाते हैं या नहीं होता है जितना हमारी कंट्री की रिक्वायरमेंट है, तो हमको उसको इंपोर्ट करना पड़ता है। अब लगातार हम क्रूड ऑयल इंपोर्ट की मार्केट को डाइवर्सिफाई करते जा रहे हैं। पहले हम वेस्ट एशिया के ऊपर डिपेंडेंट थे क्रूड ऑयल को इंपोर्ट करने के लिए, फिर यूक्रेन और रशिया के कंफ्लिक्ट के बाद हमारा मेजर क्रूड ऑयल सप्लायर जो है वो रशिया हो गया। आज की डेट में रशिया भारत का सबसे बड़ा क्रूड ऑयल सप्लायर है। ऐसे में अगर रशिया जो OPEC Plus का मेंबर है, रशिया भी अगर क्रूड ऑयल की आउटपुट को कम करेगा तो क्रूड ऑयल का दाम बढ़ेगा, तो इंडिया को रशिया के अलावा भी दूसरी कंट्री से क्रूड ऑयल को इंपोर्ट करने के लिए अपनी मार्केट को और डाइवर्सिफाई करना पड़ेगा। यानी कि इंडिया को अमेरिका के पास जाना पड़ेगा। अमेरिका यानी कि हमको United States of America, Canada, Guyana, ये जो थोड़ी अनऑर्थोडॉक्स कंट्रीज हैं ऑयल सप्लाई में, हमको इनसे भी ऑयल की डिमांड, इनसे ऑयल को इंपोर्ट करना होगा ताकि इंडिया में ऑयल की डिमांड को कंप्लीट किया जा सके। इसके साथ साथ shift in supply dynamics, India has to shift its supply dynamics towards America. इसके साथ साथ पोटेंशियल है, OPEC Plus कंट्रीज तो अपने प्राइसेस को रेगुलेट करने के लिए एक मीटिंग बुलाती हैं, सभी कंट्रीज उसमें बैठती हैं और फेयर डिसीजन लिया जाता है ऑयल की सप्लाई को मेंटेन करने के लिए, प्राइसेस को रेगुलेट करने के लिए। बट वो countries which are not part of the OPEC like America, Canada etcetera, वो कंट्रीज अगर इंडिया को ऑयल सप्लाई करेंगी, उनकी तो कोई एक रेगुलर पॉलिसी नहीं है, वो तो ऑयल प्रोडक्शन अपने अकॉर्डिंग बढ़ा या घटा सकती हैं और उसके चलते मार्केट के अंदर ऑयल के दाम फ्लक्चुएट हो सकते हैं। इंडिया अपनी मार्केट डाइवर्सिफाई तो करेगा, बट उससे एक और पोटेंशियल क्रिएट होता है कि नॉन ओपेक कंट्री से जितना ज्यादा हम इंपोर्ट करेंगे क्रूड ऑयल का, उससे हमारी कंट्री की इकोनॉमी के ऊपर और फ्यूचर में हो सकता है कि इंप्लीकेशन क्रिएट हो जाए, जिसके चलते इंडिया का fiscal deficit and current account deficit जो है वो बढ़ भी सकता है। तो एडवांटेजेस भी है और खतरा भी है। बिना खतरे के एडवांटेजेस का फायदा उठाना इतना आसान नहीं रहेगा, तो इंडिया को सोच समझकर अपने कदम जो है वो फ्यूचर के अंदर उठाने होंगे। अगर क्रूड ऑयल के दाम बढ़ते हैं तो उससे भारत में और पूरी दुनिया के अंदर इन्फ्लेशन भी बढ़ेगा। इन्फ्लेशन बिकॉज हर चीज, हर व्हीकल जो है वो आज की डेट में क्रूड ऑयल या क्रूड ऑयल के डेरिवेटिव से ही चलता है, पेट्रोलियम या डीजल से ही चलता है। ऐसे में अगर इनके दाम बढ़ेंगे तो ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट बढ़ेगा, लॉजिस्टिक कॉस्ट बढ़ेगा। इंडिया अभी फिलहाल अपनी इंपोर्ट, अपने एक्सपोर्ट्स को बढ़ाना चाहता है, लॉजिस्टिक सेक्टर को और ज्यादा चीप करना चाहता है। इंडिया चाहता है कि इंडिया के अंदर कनेक्टिविटी जो है, इंफ्रास्ट्रक्चर जो है वो बहुत ही अच्छे से डेवलप हो सके। ऐसे में अगर क्रूड ऑयल के प्राइसेस फ्लक्चुएट होंगे तो इंडिया की इकोनॉमी के ऊपर एक डायरेक्ट स्ट्रेन पड़ेगा, इन्फ्लेशन बढ़ेगा, करंट अकाउंट डेफिसिट भी बढ़ सकता है एंड फिस्कल डेफिसिट के ऊपर भी उसके इंप्लीकेशन देखने को मिलेंगे, जिसका असर फिर गवर्नमेंट बजटिंग के ऊपर आएगा। गवर्नमेंट को अपने बजट को थोड़ा स्ट्रिक्ट करना होगा, ऐसी जगह ही पैसा खर्च करना होगा जिसके चलते इकोनॉमी को ही फायदा हो सके और सोशल सेक्टर के ऊपर एक्सपेंडिचर जो है वो हो सकता है कि फ्यूचर के अंदर इसके चलते थोड़ा सा कम भी हो जाए। ऐसे में इंडिया को क्या करना चाहिए इन चैलेंजेस से निपटने के लिए? इंडिया को उन सभी कंट्रीज के साथ जो ऑयल प्रोड्यूसिंग कंट्रीज हैं, चाहे वो ओपेक में आती हैं चाहे वो ओपेक का पार्ट नहीं है, अपने डिप्लोमेटिक रिलेशन, बायलैटरल रिलेशन अच्छे रखने चाहिए और उनके साथ ऑयल सप्लाई के एग्रीमेंट्स को अच्छे से साइन करना चाहिए और उनके ऊपर और डेवलपमेंट करनी चाहिए। प्लस इंडिया को अपनी कंट्री के अंदर ऑयल सिक्योरिटी को मेंटेन करने के लिए, एनर्जी सिक्योरिटी को मेंटेन करने के लिए यहां पर ऑयल को स्टोर करने के लिए फैसिलिटीज डेवलप करने की जरूरत है। हमें और पाइपलाइन चाहिए, हमें और रिफाइनरी चाहिए, क्योंकि फ्यूचर में ऑयल की डिमांड तो इंडिया में बढ़ती ही रहेगी, लगातार बढ़ती रहेगी। जैसे जैसे हमारी जीडीपी या जीडीपी पर कैपिटा इंक्रीज करती जा रही है, जैसे ही इंडिया की इकोनॉमी ग्रो करती जा रही है, हमारे कंट्री में ऑयल की प्रोडक्शन, ऑयल की कंजम्पशन और बढ़ेगी ही बढ़ेगी। इसलिए हम इंफ्रास्ट्रक्चर के ऊपर ध्यान दें, हम हर कंट्रीज के साथ अच्छे रिलेशन एस्टेब्लिश करें एंड ऑयल की सप्लाई को रेगुलर अपनी कंट्री के अंदर मेंटेन करके रख सकें। यही हमारे लिए रिक्वायरमेंट होनी चाहिए, यही हमारा एम होना चाहिए। तो दोस्तों, अगर आप ऐसी ही वीडियोस देखते रहना चाहते हैं तो हमारे चैनल के साथ जरूर जुड़िए। Please like, subscribe and comment on this video. Thank you.